First Byte की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्रायर जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत नाश्कार मैं हूँ रवी शर्मा और आप देखे हैं First Byte.tv क्या हम अभी भी यही कहेंगे कि मेरत में कोरोना हमें अपनी ग्रफ में नहीं लेगा वहें भी तब जब पिछले 4 दिन से 4 लोग वाइरिस की चपेट में आकर मौत के मूँमें समझ चुके हैं कुल नौ लोग कोरोन के कारण मारे जा चुके हैं जबकि पिछले तीन दिन में 62 नए मामले सामने आएं। 62 सिर्फ इसलिए क्योंकि टेस्टिंग की संख्या अभी बेहत कम है। हालाद बिगडने वे बाद गले तक आजाने के बाद मरीज खुद बेखुद बाहरा रहे हैं। अगर पूल टेस्टिंग अधीक हो तो यह संख्या बढ़ सकती है। आज सदा थाना छित्र के रविंद्र पूरी निवासी जिस शक्स की मौत हुई है उसकी मौत पहले हुई और कोरोना पुष्टी बाद में। अब तक कुल मिलाकर के 5 लोगों की मौत कोरोना पुष्टी से पहले हो चुकी है। सवाल खड़े हो रहे हैं सरकारी तंत्र की इस से रोजान संक्रमितों के संख्या दहाई के अंक के ऊपर ही आ रही है। इस बिज सिंडिकेट बैंक सुरज कुंड के असिस्टेंट मैनेजर की रिपूर्ट भी पॉजिटिव आ गई है। वह गुपता कॉलोनी निवसी है। बैंक बंद कर सभी को कॉरेंटीन कर दिया गया है। जिला प्रशाशन द्वारा मरीज पाने के बाद जिन जिन इलाकों को होट स्पोट घोशित कर सील कर दिया गया है। वहाँ लोगों को घरों से निकलने के बिलकुल इजाज़त नहीं है। सड़कों पास सनाटा है। बैंक डेरी आधी भी बंद कर दे गई है। फर्स् इस बीच उत्तर प्रदेश सरकार ने तेल की कीमतों में इजाफ़ा करते हैं पैटल दो रूपे और डीजल के रेट में एक रूपे की व्रधिक कर दिया है। प्रदेश में पैटल की कीमत 73.91 रूपे परती लीटर कर दी गई है जो पहले 71.91 रूपे थी। वहीं डीजल की कीमत 63.86 रूपे परती लीटर कर दी गई है जो पहले 62.86 रूपे थी। इसी क्रम में यह लग रहा है कि सरकार ने भी यह मान लिया है कि चाहे रेट कुछ भी हो और कितना भी बढ़ा दिया जाए गलातर करने वाले तो गलातर करके ही मानेंगे चाहे किसी भी कीमत पर। लि बता दें कि सोमवार से ही यूपी में शराप की दुकाने खोली गई है और पिछले एक दिन में करीब 100 करोड रुपे की शराप भी की है। इस ख़बर में आज इतना ही आप देखते हैं फस्टबाई.tv नमस्कार।